ए ओ ह्यूम ने जब कांग्रेस की स्थापना करी तब उसने इस देश को आजाद कराने का लक्ष्य नहीं रखा था। लक्ष्य क्या था?
आप सभी को मेरी नमस्ते, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं आपके साथ संध्या और मंथन कार्यक्रम आप देख रहे हैं। और आज़ादी और आर्य समाज की अगर बात की जाए तो पिछले कार्यक्रम में हमने चर्चा भी की थी काफ़ी ज़्यादा, और आज एक बार फिर से इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए मेरे साथ मौजूद हैं इस एपिसोड में दिल्ली आर्य प्रतिनिधि सभा के महामंत्री vinay arya जी। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सर मंथन कार्यक्रम में आपका।
नमस्ते।
और आज इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे, सवाल भी होगा आर्य समाज को लेकर कि आज़ादी की जब बात होती है तो आर्य समाज कहाँ पर था, किन-किन कार्य क्षेत्र में आर्य समाज हमें देखने को मिला था, कौन-कौन से वो राज्य थे।
संध्या जी, पिछले एपिसोड में हमने इस विषय को थोड़ा सा रखने का प्रयत्न किया था कि आर्य समाज और भारत की स्वतंत्रता संग्राम के बीच में क्या आपसी संबंध था, और मैंने ये बताने का प्रयत्न किया था कि भारत का स्वाधीनता आंदोलन और आर्य समाज का आंदोलन दोनों एक दूसरे के पर्याय थे, एक दूसरे के समानार्थक थे, उनको अलग करके नहीं देखा जा सकता कि आज़ादी का आंदोलन चल रहा हो और उसमें आर्य समाज भी आहुति दे रहा हो, ऐसा नहीं था।
जी।
आज़ादी का आंदोलन स्वतः शुरू ही महर्षि दयानंद की सोच और विचार के बाद हुआ और उसको आगे लेके चलने की जिन लोगों ने अपने कंधों पर जिम्मेदारी ली वो भी उसी सोच के धनी थे, उसी विचारधारा से प्रेरित थे।
हम्म।
और आर्य समाज के सही कहूं तो आर्य समाज का ही आंदोलन था जिसको हम आज़ादी का, स्वतंत्रता प्राप्ति का आंदोलन कह लेते हैं। अंतर केवल इतना मैं कह सकता हूं कि आर्य समाज के और भी बहुत सभी पक्ष थे, और भी बहुत सारे पक्ष थे, सामाजिक पक्ष, धार्मिक पक्ष, जिनके कारण से आर्य समाज के तत्कालीन नेताओं ने प्रशासनिक स्तर पर बहुत अधिक महत्वाकांक्षा नहीं रखी, ना सोच रखी, ना इच्छा रखी। इसी कारण से आरंभिक स्तर पर जिन उच्च नेताओं के नाम ले लिए जाते हैं, मैं समझता हूं कि वो जिस भवन पर खड़े हैं उस भवन की नींव के अंदर खोद करके अगर एक एक ईंट आप निकालेंगे, उस एक एक ईंट पर अगर नाम किसी का लिखा होगा तो नाम केवल ऋषि दयानंद सरस्वती, आर्य समाज और सत्यार्थ प्रकाश लिखा होगा। ये बात मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, इस सब चीजों के पूर्ण आधार हैं। कुछ लोग जब मेरी इस बातों को सुनते हैं, प्रश्न करते हैं, लंबी चर्चा का अवसर होता तो मैं इस बात का बेहतर ढंग से उत्तर दे पाता हूं कि मैं ये क्यों कह रहा हूं कि उसकी नींव में आर्य समाज है। उसके पीछे तर्क हैं, उसके पीछे तथ्य हैं, उसके पीछे सच्चाई है, उसके पीछे एक अपने आप का इतिहास है। और इतिहास वो है जिसको मैं और आप चाहें या कोई भी चाहे मिटा नहीं सकता। लिखने में कुछ भी लिखूं, जो हुआ था वो आप कैसे बदलेंगे? जो हो चुका उसको दुनिया में अब बदला नहीं जा सकता, इसलिए ऐसी सच्चाई है, कोई चर्चा करने से बचे अलग बात है। आपका प्रश्न है कि Arya Samaj का योगदान किन किन राज्यों में था। मैं आज आपको यह कहूंगा कि ऐसा कोई भी स्थान नहीं था जहां आजादी का आंदोलन चल रहा हो और Arya Samaj का उसमें योगदान ना हो। अगर मैं धुर कलकत्ता से लेकर के और बलूचिस्तान तक की चर्चा करूं और कश्मीर के बिल्कुल स्कर्दू और गिलगिट एरिया से लेकर के जो बिल्कुल चाइना से लगते हैं, जो अभी गुलाम कश्मीर कह के पुकारते हैं, वहां से लेकर के बिल्कुल नीचे केरल तक चला जाऊं, गुजरात से लेकर के, गुजरात के कच्छ के रण से लेकर के, तो मैं समझूंगा कि Arya Samaj से ऐसा कोई भी स्थान खाली ना था जहां Arya Samaj ने इस आज़ादी के आंदोलन में विस्तृत रूप से भाग ना लिया हो। मैं चर्चा करूं केरल की। 1921 के दौरान वहां एक ऐसा विवाद आरंभ हुआ, वास्तविकता में देखा जाए तो किसी ना किसी रूप में धार्मिक उन्माद था, जिसको हम मोपला आंदोलन कहते हैं, मोपला के दंगे कहते हैं, मोपला का एक क्रांतिकारी विद्रोह कह देते हैं कभी-कभी। वस्तुतः वो एक धार्मिक उन्माद का आंदोलन था। उस समय एक प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी देश के अंदर कि मुस्लिम और हिंदुओं को एक अलग-अलग राज्य चाहिए। मुसलमान खिलाफत के समर्थक थे, यानी खलीफाओं का राज्य के समर्थक थे। कहीं ना कहीं महात्मा गांधी को लगता था कि मुसलमानों को साथ जोड़ के रखने के लिए खिलाफत आंदोलन का समर्थन कर दिया जाए, और इसी बात को लेकर के केरल के उत्तरी भाग के अंदर मोपला एक बहुत बड़ी ऐसी जाति थी जिसको आ, जो मुस्लिम बन चुकी थी हिंदुओं की किसी ना किसी कमजोरी के कारण से कहूं या दुर्भाग्य से कहूं, और उन्होंने उस पूरे राज्य को खिलाफत का राज्य बनाने की घोषणा करके एक बहुत बड़ा आंदोलन नहीं कहूंगा, मारकाट मचा दी थी। ऐसी मारकाट जिसका स्पष्ट उद्देश्य था कि जितने भी यहां पर हिंदू रहते हैं उन सभी को मुस्लिम बना लिया जाए, यहां पर खिलाफत का राज्य घोषित कर दिया जाए, अंग्रेजों को यहां से भगा दिया जाए, और ये फिर मूल रूप से पूरी तरह खिलाफत यानी खलीफाओं का शासन यानी मुस्लिम शासन बरकरार हो जाए। आप ये विचार करिए, कहां उस समय केरल की दूरियां और कहां बैठा हुआ लाहौर में Arya Samaj का मुख्यालय। आर्य सभा पंजाब के वहां के उस समय के तत्कालीन नेताओं ने, महात्मा हंसराज, महात्मा आनंद स्वामी, स्वामी श्रद्धानंद, ऐसे नेताओं ने उस समय ये विचार किया कि हमें केरल में जाकर के इस परिस्थिति से उसको बचाना होगा, क्योंकि अगर आज उस परिस्थिति से केरल को ना बचाया गया तो वो कब हमारे देश से अलग होकर के एक खलीफा स्थान, उसका नाम जो चाहे दें, क्या उन्होंने विचार किया होगा, इतिहास का अलग विषय है, उससे बचाना होगा। उस समय Arya Samaj के नेता, Arya Samaj के कार्यकर्ता दूर लाहौर से चल करके एक एक रुपये, आठ आठ आने, चार चार आने इकट्ठे करके लगा पैसों को ले लेकर के, ताकि जिन गरीबों को वहां सताया जा रहा था, जिनको हिंदू से मुसलमान बनाने के लिए जबरन किया जा रहा था, सरकारें मौन थी, अंग्रेज सत्ता मौन थी, क्योंकि वो चाहती थी कि इन दोनों वर्गों के अंदर दरार पड़ी रहे। और इसी का लाभ उठाया वहां की तत्कालीन उस समय की मुसलमान नेताओं ने, जिन्होंने इसको एक मोपला आंदोलन का, धार्मिक आंदोलन का रूप देकर के वस्तुतः प्रशासकीय आंदोलन था किसी न किसी रूप में। तब Arya Samaj के नेताओं ने, Arya Samaj के कार्यकर्ताओं ने, Arya Samaj के सन्यासियों ने केरल मोपला कालीकट जाकर के कोचीन और इसवा पूरे उत्तर केरल के अंदर एक नई बयार पैदा की, जिसका परिणाम ये हुआ कि जो आंदोलन था वो रुक गया। जिन लोगों को मुसलमानों से, हिंदू से मुसलमान जबरन बना लिया गया था, उनको वापसी लाया गया। और इसकी क्रांति की जो एक आवाज़ पूरे देश के अंदर अग्नि की तरह फैली, उससे यह निश्चित हो गया पूरा देश का ध्यान केरल की ओर जाकर के आकर्षित हो गया। मजबूरन केंद्र सरकार को आ, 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 जो उस समय की अंग्रेज सरकार थी उसको वहां जाकर के मजबूत कानून बनाने पड़े और अंततः वो केरल मुस्लिम स्थान बनने से बच गया। सोचिए, अगर Arya Samaj ये घटनाक्रम ना करता, अगर Arya Samaj 1921 में केरल ना पहुंचता, तो वो भी बांग्लादेश की तरह या पाकिस्तान की तरह या Hyderabad के शासकों की सोच की तरह से शायद आज हिंदुस्तान का वैसा हिस्सा ना होता जो आज है। अगर मैं ये कहूं, ये सब के पीछे भी Arya Samaj की एक बहुत बड़ी सोच, बहुत बड़ा बलिदान शामिल था, तो मुझे इस बात को कहने में गर्व होगा। अब जब मैं बात लेता हूं Hyderabad की, Hyderabad एक ऐसी रियासत थी जहां पे 90 परसेंट हिंदू जनता थी, 10 परसेंट मुस्लिम जनता थी, लेकिन शासक मुस्लिम था, मीर उस्मान अली। और उसकी सोच ये हो चुकी थी कि मैं दुनिया में सबसे अमीर इंसान हूं, सबसे अधिक धन दौलत आज मेरे पास में है, तो आज मैं पूरी Hyderabad State को, जिसमें वर्तमान के कर्नाटक का हिस्सा, वर्तमान के महाराष्ट्र का हिस्सा और वर्तमान के Hyderabad का, जिसको हम आंध्र प्रदेश बोलते हैं, उसका पूरा बहुत बड़ा हिस्सा उसकी रियासत में शामिल था। और उसकी उस रियासत में पूरी तौर पर हिंदुओं को मुस्लिम बनाने की एक राजनीतिक साजिश, राजनीतिक षड्यंत्र कहूं, साजिश कहूं, प्रक्रिया कहूं, तीनों में से आप कुछ भी कह सकते हैं। उनमें से कुछ ना कुछ, कोई साजिश कहेगा, कोई प्रक्रिया कहेगा, कोई षड्यंत्र कहेगा। मैं कम से कम ये कहूंगा कि वो पूरी विस्तारवादी साजिश थी। क्यों? क्योंकि उसके मन में भी एक बात आ चुकी थी कि यदि मेरे राज्य में मुस्लिम जनसंख्या अधिक हो जाएगी तो ऐसी परिस्थिति में मुझे भी एक स्वतंत्र देश का दर्जा मिलना स्वाभाविक हो जाएगा और मैं इस भारत की सत्ता से अलग हो सकूंगा। क्योंकि कहीं ना कहीं उस समय तक ये बीज बोए जा चुके थे कि मुस्लिमों को अलग देश चाहिए।
अगर मैं अब यह कहूं कि फिर उस सारे षड्यंत्र को समाप्त करने का बीड़ा किस संगठन ने उठाया, मेरे कहने से क्या कोई मान जाएगा? लेकिन इतिहास के एक एक पन्ने पर जो स्वर्ण अक्षरों में लिखा हुआ पन्ना है, वो पन्ना का, उस पन्ने का एक एक शब्द ये बोलता है चीख चीख करके कि उस समय Hyderabad में पूरे देश से जिस तरह से Hyderabad के आंदोलन को Arya Samaj ने खड़ा किया, क्यों खड़ा करना पड़ा, उसकी एक दो शब्द में बानगी सुनिए। मंदिरों के निर्माण पे पाबंदी लगा दी गई, कोई मंदिर नहीं, नया नहीं बनेगा। मंदिरों के पुनर्निर्माण पे उनके ऊपर रंग रोगन करने पर सरकारी आदेश पारित कर दिया गया कि जब तक सरकार की अनुमति नहीं ली जाएगी मंदिरों की रिपेयर नहीं की जाएगी। मंदिरों के घंटी बजाने पर पाबंदी लगा दी गई, गीता जैसे ग्रंथों के छापने पर पाबंदी लगा दी गई। हिंदुओं के जो प्रचारक, विशेषकर Arya Samaj के जब प्रचारकों ने Hyderabad के अंदर एक नया विचार पैदा कर दिया था, एक आज़ादी को लेकर के और एक उस मीर उस्मान अली के शासन के विरोध में लेकर के, उसको दबाने के लिए Arya Samaj के प्रचारकों जैसे राम रामचंद्र देहलवी जी के Hyderabad प्रवेश पर पाबंदी लगा दी गई। Arya Samaj की कथाओं को रोक दिया गया। Arya Samaj के जलसे जलूसों को, मंदिरों के हिंदुओं के जलसे जलूसों को उस दिन बिल्कुल बैन कर दिया गया जिस दिन मुसलमानों को भी त्योहार पड़ता हो। अगर उनका जलूस निकलेगा, मस्जिद बीच में आएगी, उनको रास्ता बदलना पड़ेगा। आप सोच के देखें, नब्बे प्रतिशत हिंदू जनता, दस प्रतिशत मुस्लिम, लेकिन राजा मुस्लिम था और उसने ये सारा षड्यंत्र इस कारण से किया था कि आहिस्ता आहिस्ता गरीबों को आहिस्ता आहिस्ता करके जो जेलों में बंद अपराधी थे उनको मुस्लिम बनाने का षड्यंत्र, गरीबों को लालच देकर मुस्लिम बनाने का षड्यंत्र, ताकि मुस्लिम आबादी अपने राज्य में बढ़ा ली जाए। बंधुओं, उस समय Arya Samaj की शीर्ष संस्था सार्वदेशिक आर्य सभा ने आंदोलन का आह्वान किया। पहले मीर उस्मान अली को पत्र भेजे गए कि आप इन सभी पाबंदियों को वापस लें। जब वापस नहीं ली गई तो आंदोलन का हवाला दिया गया, नहीं हुआ, अंततः आंदोलन शुरू कर दिया गया। और वो कोई आंदोलन ऐसा नहीं था कि जाकर के धरने पर बैठ गए, नारे लगाने लगे। वो वस्तुतः अपने आप को इस भारत माता के इस बड़े अंग को बचाने के यज्ञ में डलने वाली आहुति के रूप में एक एक आर्य आर्य व्यक्ति वहां पर जा रहा था। यानी आप समझ कर चले, वहां अग्नि जल रही है और उस अग्नि में अपनी आहुति देने के लिए व्यक्ति कहीं बलूचिस्तान से, कहीं रावलपिंडी से, कहीं लाहौर से, कहीं कराची से, कहीं जम्मू से, कहीं जालंधर से, कहीं रांची से, कहीं पटना से, कहीं गुवाहाटी से, पूरे भारत से एक एक आर्य आर्य व्यक्ति, एक एक आर्य कार्यकर्ता, एक एक आर्य नेता, एक एक गुरुकुल का ब्रह्मचारी अपने हाथ में ओम का झंडा लिए लगातार Hyderabad की रियासत की तरफ बढ़ता जा रहा है, जबकि वो जानता है कि Hyderabad में इस समय बलिदानियों के लिए ही केवल हवन कुंड सजाए गए हैं। लेकिन बंधुओं, एक भी बलिदानी ऐसा ना था जिसने पीठ दिखाई हो। अंततः इकतालीस बंधुओं के तो बलिदान जेलों के अंदर हुए।
जेलों के अंदर कितने लोगों को क्या-क्या यातनाएं दी गई, क्या-क्या सजाएं दी गई, वो एक अपने आप में अलग इतिहास है। लेकिन वो इतिहास इसलिए बताना जरूरी है कि क्योंकि लोग इस बात से पूरी तरह परिचित नहीं है कि अगर उस समय Hyderabad के अंदर एक साल तक लगभग चलने वाले इस Hyderabad आंदोलन में हजारों लोगों ने अपनी आहुति ना दी होती तो मीर उस्मान अली भारत के साथ रहने का अपनी मजबूरी जो उसकी हो चुकी थी वो उससे बहुत दूर जा चुका होता। सरदार पटेल ने उन्नीस सौ सैंतालीस में कहा था, अगर आज उन्नीस सौ अड़तालीस में जब इस आ, मीर उस्मान अली ने अपने हथियार डाले और ये कहा कि मैं भारत के साथ विलय स्वीकार करता हूँ, उस समय सरदार पटेल ने एक बात कही थी, अगर Arya Samaj ने भूमिका अपनी कुर्बानी के द्वारा ना बना दी होती तो इतनी आसानी से मीर उस्मान अली को भारत के साथ जोड़ पाना पूरी तरह असंभव था। इकतालीस लोगों की आहुति, इकतालीस लोगों का तो प्रत्यक्ष बलिदान हुआ जिनकी मृत्यु जेलों के अंदर हुई, जिन लोगों की मृत्यु यात्राओं के दौरान, जिन लोगों की मृत्यु जेल से हट, जेल से विदा कर देने के बाद हुई, और जिनकी मृत्यु उस रजाकार आंदोलन, रजाकार वो लोग थे जो मीर उस्मान अली के इशारे पर हिंदुओं को मुस्लिम बनाने के कार्य में लगातार लगे हुए थे। उनके द्वारा जिन लोगों को गांव-गांव में आर्य समाजी कार्यकर्ताओं को मारा गया, बलिदान किया गया, मैं समझता हूं कि अपने आप में एक ऐसा इतिहास है जिसको आज देश की जनता को कम से कम आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष के अवसर पर जान लेना चाहिए कि कोई छोटा बलिदान Arya Samaj का नहीं था। अगर कोई कहे कि भाई वीर भगत सिंह का बलिदान Arya Samaj का था, रामप्रसाद बिस्मिल का बलिदान Arya Samaj का था, तो मैं ये कहूँगा उन वीर इकतालीस बंधुओं का और उन पंद्रह से ज़्यादा उन बंधुओं का जिन्होंने इस सारे आंदोलन के दौरान अपने गांव में अपनी आहुतियां दी, वो भी बलिदान देश की आज़ादी के लिए दिया गया बलिदान ही कहा जाएगा।
बिल्कुल विनय जी, जिस तरीके से आपने बताया कि आज़ादी में Arya Samaj का क्या योगदान रहा, कहाँ-कहाँ पर उन्होंने अपने योगदान दिया था और किस तरीके से जो कहते हैं कि हिंदू और मुस्लिम की बात आपने यहाँ पर करी कि उनके उनको बरगलाया जा रहा था और कहीं ना कहीं एक दूसरे के खिलाफत जो वहाँ पर चीज़ें देखने को मिल रही थी, तमाम वो चीज़ें थी जहाँ पर आपने एक एक करके हमारे दर्शकों को वो बात गिनाई। अब मैं यहाँ पर जानना चाहूँगी, क्योंकि आज़ादी में जो हमारे योद्धाओं ने, भारत के योद्धाओं की अगर बात की जाए, आज भी उनको याद किया जाता है, लेकिन सिर्फ वो कागजी पन्नों तक सीमित इसलिए रह जाते हैं। मैं कांग्रेस के लिहाज से बात करूं, कांग्रेस का वहां पर क्या योगदान था सर?
संध्या जी, कांग्रेस की जहां तक मैं बात करूंगा, कांग्रेस एक वर्तमान की कांग्रेस को उस समय की कांग्रेस से मैं तुलना नहीं करूंगा। वर्तमान की कांग्रेस एक राजनीतिक दल के रूप में कार्य कर रहा है, मैं अभी उसकी दृष्टि से कोई चर्चा नहीं करूंगा। लेकिन हाँ, जिस तरह से और जिस सोच से कांग्रेस उस समय बनाई गई थी वो बताना मैं अपनी ज़रूरत समझता हूँ। अठारह सौ पैंसठ के लगभग महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने अपने कार्य को बहुत तीव्र कर दिया था समाज के अंदर, हालांकि उससे कुछ पहले ही।
1875 में Arya Samaj की स्थापना हो गई। 1875 में Arya Samaj की जब स्थापना हुई तो एक नयापन इस देश की पढ़ी लिखी आबादी में आना लग गया। जो सोच महर्षि दयानंद ने दी थी, जो चिंतन महर्षि दयानंद ने दिया था, उस चिंतन को लेकर के अंग्रेज सरकारों के भी कान खड़े हो गए थे। उनको ये लगने लगा था कि एक नई विचारधारा ऐसी आई है जिसका अपना कोई स्वार्थ नहीं है, वस्तुतः वो केवल और केवल इस देश और इस जाति और इस संस्कृति के लिए कार्य करने की सोचती है। और इसका नेता ऋषि दयानंद, महर्षि दयानंद भी निर्भीक होकर के कार्य कर रहा है। ऐसी परिस्थिति में 10 साल बीत गए और 10 सालों में अंग्रेज सरकारों ने महसूस कर लिया कि जिस आग को सन सत्तावन की जल रही की हमने, जिस आग को सन सत्तावन के आंदोलन के बाद अंग्रेजों ने बुझा दिया था, कहीं ना कहीं वो चिंगारियां दोबारा से जन्म ले रही हैं। और ऐसे अवसर पर यह बहुत आवश्यक है कि कोई ऐसी संस्था की स्थापना की जाए ताकि भारत के प्रबुद्ध वर्ग को वहां पर एकत्र कर लिया जाए और फिर उनके साथ बैठ करके अंग्रेज सरकार आप बैठ करके बातचीत टेबल पे कर सके और उनको कुछ चाहिए हो तो वो दिया जा सके। मैं जहां तक समझता हूं 1885 में एक अंग्रेज ऑफिसर ए ओ ह्यूम कांग्रेस की स्थापना करते हैं। यहां पर बड़ा प्रश्न होता है, ए ओ ह्यूम ही क्यों? क्या भारत में उस समय कोई क्रांतिकारी नहीं था? भारत के बारे में सोचने के लिए कोई राजनेता नहीं था? भारत के बारे में सोचने के लिए कोई राष्ट्रनेता नहीं था? भारत के बारे में सोचने के लिए कोई राष्ट्र, कोई जननेता नहीं था? क्या कारण था कि ए ओ ह्यूम को एक कांग्रेस की स्थापना करनी पड़ी? विचार करने की बात है। हमने चिंतन ना किया हो अलग बात है, लेकिन आज इस चिंतन को थोड़ा सा हम आगे बढ़ा सकते हैं। ए ओ ह्यूम ने जब कांग्रेस की स्थापना करी तब उसने इस देश को आजाद कराने का लक्ष्य नहीं रखा था। लक्ष्य क्या था? भारत के अभिजात्य वर्ग को, जो किसी ना किसी रूप में अंग्रेजों का भक्त था, अंग्रेजी सरकारों में काम करता था, अंग्रेजी सरकारों से लाभ लेता था, जमींदार वर्ग था और कुछ ऐसा अमीर वर्ग जिसका व्यापार भी अंग्रेजों के साथ में ही चला करता था, ऐसे लोगों को एक साथ जोड़ करके अंग्रेजी साम्राज्य का भक्त बनाना। और ये जो स्थिति थी, मैं मान करके चलता हूं कि अगर आप कांग्रेस के पहले 20 वर्षों के इतिहास को गंभीरता से पढ़ लें, उस इतिहास में आप क्या पाएंगे? कांग्रेस का उद्देश्य क्या था? कांग्रेस का उद्देश्य था अपने भारतवासियों के लिए कुछ नौकरियां मांगना, कि भारतवासियों को भी नौकरियां दी जाएं, फिर उनकी उन्नति मांगना, फिर कुछ थोड़े से राजनीतिक अधिकार मांगना।
फिर विधानसभाओं में और दूसरी सभाओं के अंदर अपना प्रतिनिधित्व मांगना, प्रतिनिधित्व दे दीजिए, नेता बने रहिए, राज आपका चलता रहे, हमें आप थोड़ी सी नौकरियां दे दीजिए, हमें आप थोड़े से प्रतिनिधित्व का अधिकार दे दीजिए, हमें चुनाव लड़ने का अधिकार दे दीजिए, रानी आप रहिए हमें दिक्कत नहीं है, राजा आप रहिए हमें दिक्कत नहीं है, गवर्नर आप रहे हमें दिक्कत नहीं है। अगर मैं गलत हूं, इस बारे में खूब खुल करके चर्चा होनी चाहिए कि कांग्रेस का वास्तव में उद्देश्य क्या था। ए ओ ह्यूम अपनी पूरी की पूरी हिस्ट्री में कहीं यह नहीं लिखते हैं कि हम भारत को अंग्रेजों से आजाद कराने के लिए कांग्रेस की स्थापना करने जा रहे हैं। दूसरी तरफ एक बार और इसमें साथ साथ देख लें, Arya Samaj के प्रवर्तक महर्षि दयानंद कांग्रेस की स्थापना से लगभग पंद्रह वर्ष पूर्व अपने ग्रंथ में लिख रहे हैं कि मुझे स्वदेश चाहिए, मुझे स्वराज चाहिए, मैं अंग्रेजों का स्वराज नहीं चाहता। एक घटना मुझे यहां पर याद आती है, महर्षि दयानंद से एक अंग्रेज ऑफिसर ने पूछा, स्वामी जी आपको अपने प्रचार कार्य करते समय कोई दिक्कत तो नहीं है? स्वामी जी ने कहा कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई सुरक्षा आदि की समस्या तो नहीं है? बोले नहीं, समस्या आदि कोई नहीं है, कोई सुरक्षा की कोई दिक्कत नहीं है, खूब सुरक्षा है। तो उन्होंने हाथ जोड़ करके कहा, स्वामी जी फिर आप हमारे अंग्रेजी साम्राज्य की उन्नति की और इसके हमेशा रहने की कामना कर दिया कीजिए। स्वामी जी महाराज वहां पर मौन रह सकते थे, शांत रह सकते थे, चुप रह सकते थे, सोच सोच के उत्तर दूंगा कह सकते थे, नहीं कहा, सीधा कहा कि मैं तो यथाशीघ्र अंग्रेजी साम्राज्य का इस देश से समाप्त होने की नित्य प्रति प्रार्थना किया करता हूं। दूसरी तरफ ए ओ ह्यूम क्या कह रहे हैं, और ए ओ ह्यूम की बात छोड़ दीजिए, ए ओ ह्यूम के पश्चात जो जो कांग्रेस के अध्यक्ष बनते चले गए, चाहे बनर्जी साहब हों, चाहे दूसरे जितने भी आप नाम ले लें, उन सब ने अपना उद्देश्य यहां तक सीमित रखा। यहां तक कि जब कांग्रेस का अधिवेशन शुरू हुआ करता था, उस कांग्रेस के अधिवेशन शुरू होते समय प्रार्थना की जाती थी, लंदन की महारानी अमर रहें, महारानी विक्टोरिया की जय हो। और जब कांग्रेस का अधिवेशन समाप्त हुआ करता था तो लंदन की महारानी की स्वस्थ रहने की कामना करने की प्रार्थना के साथ खत्म हुआ करता था। मेरे कहने से क्या मानेंगे आप, पढ़ लीजिएगा इतिहास, वहां पर आपको पंक्ति मिल जाएंगी। इसलिए जब मैं कांग्रेस की चर्चा उस समय के हिसाब से करता हूं तो लगभग कांग्रेस के अपने स्थापना के 20 वर्षों के पश्चात तक लगभग यही पोजीशन बनी रही। और 20 वर्षों के पश्चात जब Arya Samaj की विचारधारा के लोगों का कांग्रेस के साथ में जुड़ाव शुरू हुआ, एक और बात बीच में मैं भूल जाता हूं, 20 वर्षों तक कांग्रेस के अधिवेशनों में हिंदी में भाषण देने वाला कोई नहीं था, सारे भाषण अंग्रेजी में हुआ करते थे। आप सोच के देखिए फिर वो किनका प्रतिनिधित्व कर रहे थे? क्या देश की अधिकांश जनता का प्रतिनिधित्व कांग्रेस कर सकती थी? नहीं संभव था। कारण आज भी, यानी कि आज़ादी के 75 वर्षों के पश्चात भी हम ये कहते हैं कि 10% जनता अंग्रेजी जानती, जानती है, शायद 10%, मैं सही आंकड़े के आसपास नहीं हूं इस समय। तो सोचिए आज से 100 वर्ष पहले, यानी कि कांग्रेस की स्थापना की बात करें तो 140 वर्ष पहले कर लें, 140 वर्ष पहले कितने लोग अंग्रेजी जानने वाले होंगे? मुश्किल से पॉइंट पॉइंट कुछ परसेंट। केवल उन लोगों के प्रतिनिधित्व करने वाली कांग्रेस क्या इस देश को आज़ाद कराने के बारे में बात कर सकती थी, जिनके अपने अध्यक्ष ही अंग्रेजी पृष्ठभूमि के हों, जिनके अपने अध्यक्ष ही अंग्रेजी सरकारों में नौकरी करने वाले हों, अंग्रेजी सरकारों में सिविल सर्वेंट हों, क्या वो सरकार, क्या वो कांग्रेस देश की आज़ादी के बारे में सोच सकती थी? हाँ, परिवर्तन आया जब लाला लाजपत राय का, उनकी विचारधारा से प्रेरित विपिन चंद्र पाल का, लोकमान्य तिलक का, और इस विचारधारा से निकट आने के पश्चात महात्मा गांधी का कांग्रेस के साथ में जब जुड़ा हुआ, एक नया परिवर्तन आया। स्वामी श्रद्धानंद का, स्वामी श्रद्धानंद का कांग्रेस के साथ में एक लंबे समय तक का एक ताल्लुक रहे, जो Arya Samaj के एक छत्र नेता थे। तो मैं ये आपको कहना चाहूंगा कि कांग्रेस ने उसके पश्चात एक आवाज बनी, निश्चित रूप से कांग्रेस एक आवाज बनी, लेकिन वो आवाज तब बनी जब अंग्रेजी प्रभुत्व वहां से हट करके और भारतीय प्रभुत्व में कांग्रेस आ गई, तब वो भारत के लिए आवाज बनी। उस और उसको वहां तक ले जाने का जो रास्ता था, वो रास्ता ऋषिवर देव दयानंद के भक्तों के द्वारा, जिनके मन में इस भाव की प्रेरणा भर चुकी थी कि इस देश को हमने आजाद करवाना है, तब वो रास्ता तय करके कांग्रेस को एक नया पथ मिला और उस नए पथ पे चल करके आज़ादी की मांग को अपने मांग पत्र में सम्मिलित कब किया गया, ये अपने आप में इतिहास का एक भाग है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि वो भी Arya Samaj की एक छवि के कारण से ही परिवर्तन आया था। इसलिए आज मैं इस बात को यहाँ पर समाप्त करना चाहूँगा कि कांग्रेस निश्चित रूप से भारतीयों का उस समय प्रतिनिधित्व कर रही थी, बड़े आंदोलन का नेतृत्व कर रही थी, लेकिन उसके अंदर जो परिवर्तन आया था वो परिवर्तन केवल तब आया जब कांग्रेस ने उन सभी आंदोलनों को अपने हाथ में लिया, चाहे वो छुआछूत के विरोध का आंदोलन जिसको Arya Samaj गत 50 सालों से चला रहा था, चाहे वो हिंदी का आंदोलन हो जब Arya Samaj कांग्रेस के मंचों से हिंदी में बात करनी शुरू की गई, और चाहे वो आ, शिक्षा का आंदोलन हो, जब Arya Samaj के उस आंदोलन को कांग्रेस ने सपोर्ट भी दी कि हाँ इसको भी किया जाना चाहिए और जातिवाद के खिलाफ जो आंदोलन हो उसको, और जो महर्षि दयानंद की सोच नमक के खिलाफ थी, नमक पे कर लगाने के खिलाफ थी, उसको महात्मा गांधी ने आगे जब बढ़ाया तब कांग्रेस एक नई दिशा में प्रवृत्त हुई, जिसका परिणाम आगे चलकर के इतिहास के पन्नों में आप दर्ज हुआ देख सकते हैं। मैं इन्हीं शब्दों के साथ में यहाँ पर अपनी बात को यहाँ समाप्त करूंगा और दर्शकों से आह्वान करूंगा कि इतिहास को गलत तरीके से मोड़ तोड़ के दुनिया के सामने रखा गया, जिसके कारण से वास्तविक इतिहास कहीं धूल के पन्नों के नीचे दबा पड़ा है। कोई चाह कर के भी उसे हटा तो नहीं सकता, लेकिन जिम्मेदारी हमारी है कि उस धूल को थोड़ा सा हटा करके, थोड़ा समय और शक्ति लगा करके उस इतिहास को और निकटता से जा करके पढ़ने की कोशिश हम करेंगे तो हम आने वाली पीढ़ी को कम से कम गलत इतिहास से वाकिफ ना होने दें, आने वाली पीढ़ी एक सही इतिहास को जान सके।
बिल्कुल विनय जी, आपने हमारे दर्शकों को तमाम बातें बताई और वो कहते हैं ना कि अनसुने किस्से, अनसुनी कहानियां जो हुई हैं एक्चुअल में, जो लोगों को जाननी चाहिए, आज की पीढ़ी को जाननी चाहिए। जैसे कि आपने भी कहा कि जो धूल भरी किताबें उनको साफ करके एक एक पन्ने को बखूबी रूप से पढ़ा जाना चाहिए। जिस तरीके से आपने कांग्रेस की यहाँ पर बात करी, शायद मुझे नहीं लगता कि आज भी हमारे समाज में कई ऐसे युवा पीढ़ी के लोग हैं जिन्हें ये छोटी-छोटी बारीकियां पता हों। आपने उनको बताया और किस तरीके से उनका मार्गदर्शन किया, ये अपने आप में बड़ी बात है। और ये भी बताया कि Arya Samaj की वहां पर क्या योगदान था, किस तरीके से महर्षि दयानंद जी ने, सरस्वती जी ने तमाम चीजें वहां पर अपने स्वदेशी चीज को लाकर और हमारे एक लॉ जो जलाई पूरे देश भर में, लगातार उस चीज से आज के युवा को बखूबी रूप से उसे अपनाना चाहिए, उसको समझना चाहिए, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाएगी। और कि जिस तरीके से लगातार लौ जलती जा, रही जानी चाहिए, वो अपने आप में बड़ी बात है। फिलहाल हमारे आज के इस मंथन कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्ते।